Welcome to Edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जीव विज्ञान के ये 20 क्वेश्चन देखेंगे जो पिछले 20 सालों में रेलवे ने बार-बार पूछा है। सबसे ज़्यादा बार ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये सभी क्वेश्चन जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी के क्वेश्चन हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो इस तरह से अलग-अलग सब्जेक्ट के इसी तरह के क्वेश्चंस लेकर आएंगे। तो ntpc और GROUP D के एग्जाम देने वाले सभी विद्यार्थियों को ये कहना है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो के सारे क्वेश्चंस को आप याद तो करिए ही, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, प्राचीन काल के जानवरों, पौधों और अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? और ऑप्शंस आपके सामने चार दिए हुए हैं। टोटल 20 क्वेश्चन है, आपको कितने क्वेश्चन सही होते हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है, ताकि इसी तरह के क्वेश्चंस का जो लेवल है वो सेट के अंदर हम लगातार लेकर आएँ। और बाद में अगर आपको लगे कि इस सेट को पूरा डिस्कस भी करना चाहिए तो वो भी कमेंट करके बताइएगा, ताकि हर एक क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए हम लोग 20 क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों और अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शंस थे, इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी पैलियंटोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन को देखिए, इनमें से कौन संयोजी ऊतक नहीं है? इनमें से कौन संयोजी ऊतक नहीं है, यानी ऊतक को हम लोग कहते हैं टिश्यू, ठीक है, तो इनमें से कौन जो है वो संयोजी टिश्यू या संयोजी ऊतक नहीं है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, तंत्रिका कोशिका, उपास्थि, उपास्थि जो है और अस्थि, ये सब आप जानते होंगे, अस्थि को हड्डी कहते हैं, ठीक है। नीचे ब्लड है, इसको ये रक्त कहते हैं ब्लड को। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। तंत्रिका कोशिका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, तंत्रिका कोशिका। जिसने भी तंत्रिका कोशिका ऑप्शन सही बताया है वो उसके क्वेश्चन जो का जो आंसर है वो सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न आपके सामने है, उत-, डैश ऊतक का निर्माण मृत कोशिकाओं में के संयोजन से होता है। निम्न में से किस ऊतक का निर्माण मृत कोशिकाओं के संयोजन से होता है? ऑप्शन दिया गया है कोलेंकाइमा, पेरेंकाइमा, एरेंकाइमा, एस्क्लेरेंकाइमा, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी एस्क्लेरेंकाइमा। एस्क्लेरेंकाइमा जो ऊतक है यानी जो टिश्यू है, इसका जो निर्माण है वो मृत कोशिकाओं के संयोजन से होता है।
बच्चों का लिंग मुख्य रूप से, यहाँ पर आप लिंग याद रखिए, बच्चों का जो लिंग है वो मुख्य रूप से डैश से प्राप्त होने वाले वंशानुगत गुणसूत्र पर निर्धारित होता है। बच्चों का लिंग मुख्य रूप से किससे प्राप्त होने वाले वंशानुगत गुणसूत्र पर निर्धारित होता है? और ऑप्शंस हैं माता, पिता, प्रकृति या फिर माता और पिता। तो चार ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या होना चाहिए? उम्मीद है आप सभी ने सही जवाब दिया होगा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पिता। ठीक है, बच्चों के लिंग का जो निर्धारण होता है वो पिता के गुणसूत्र पर होता है। इस चीज का अच्छी तरह से ध्यान रखना है। गुणसूत्र की संख्या मनुष्य में कितनी होती है? तेईस जोड़ी होती है। तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। टोटल जो है अगर बात करें तो छियालीस जो जो है ये टोटल गुणसूत्रों की संख्या होती है। ये भी सवाल कई बार पूछा जा चुका है कि मनुष्य में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो छियालीस जोड़े में पूछेगा तो तेईस जोड़े होते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर है, किसे फादर ऑफ टैक्सोनोमी के रूप में जाना जाता है? ये सभी क्वेश्चंस बायोलॉजी के हैं और रेलवे ने इन सभी क्वेश्चंस को पूछा है अलग-अलग बोर्ड में पिछले 20 सालों में 2000 से लेकर अब तक 2020 तक जितने भी परीक्षाएं हुई है रेलवे की, चाहे वो एसएम की हो, गुड्स गार्ड की हो, NTPC group D, AS, ये जो टेक्नीशियन है, एएलपी टेक्नीशियन है, उसके बाद जो जितने भी पहले होते थे पोस्ट जैसे गैंगमैन, खलासी, इन सब में जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सबको शामिल किया गया है और आगे भी इस तरह के क्वेश्चंस की जो है ये वीडियो आपको मिलती रहेगी। किसे फादर ऑफ टैक्सोनोमी के रूप में जाना जाता है? तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा Carl Linnaeus. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कार्ल लीनियस। देखिए कल ntpc जो है वो एग्जाम शुरू हो जाएगा, सॉरी 28 तारीख से, हाँ यानी कल से जो है ntpc का एग्जाम जो है वो शुरू होगा 28 दिसंबर से। ये वीडियो आपको मैं 27 दिसंबर को दे रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ एक दो क्वेश्चन इसमें से आ ही जाए। और यहाँ पर अगर आप एग्ज़ाम देकर आते हैं तो आप हमें अपना क्वेश्चन जरूर, जो भी क्वेश्चन आपको याद रहता है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कमेंट करके ज़रूर भेजें। ठीक है, वो नंबर आपको जो है हम आज यूट्यूब पर जो कम्युनिटी टैब है वहाँ पर आपको शेयर कर देंगे कि आप उस नंबर पर जो है कमेंट करके आप हमें क्वेश्चन ज़रूर बताएं जो भी आपका एग्ज़ाम है। कल किनका किनका एग्ज़ाम है वो भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि कल किस शिफ्ट में और जो है आपका एग्ज़ाम जो है वो कहाँ पर है और किनका किनका है वो ज़रूर बताइएगा, ताकि एनालिसिस जो होगी वो शाम को एनालिसिस हम ज़रूर कर पाएँ। यहाँ देखिए, निम्न में से कौन सा जीव बहुविखंडन के द्वारा प्रजनन करता है?
निम्न में से कौन सा जीव बहुविखंडन के द्वारा प्रजनन करता है? और ऑप्शन है अमीबा, प्लानेरिया, प्लाज्मोडियम या फिर हाइड्रा। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्लाज्मोडियम। ठीक है, प्लाज्मोडियम जो है वो बहुविखंडन के द्वारा प्रजनन करता है। ठीक है, अमीबा किस तरह का करता है? द्विखंडन से। अमीबा जो है वो द्विखंडन से करता है प्रजनन, याद रखना है। और प्लाज्मोडियम जो है वो बहुविखंडन के द्वारा करता है। सातवां प्रश्न है, डैश जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है। निम्न में जो समूह दिए गए हैं, कौन है जो जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है? आर्थ्रोपोडा, एनेलिडा, मोलास्का या फिर नेमाटोडा। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा जो है वो जंतुओं का सबसे बड़ा समूह होता है। निम्न में से किस वर्ग के प्राणी गर्म रक्त वाले होते हैं? गर्म रक्त वाले प्राणी कौन होते हैं? निम्न में से यहाँ पे दिया गया है कि ये जो अलग-अलग वर्ग दिया गया है, पहला वर्ग है उभयचर, दूसरा है मीन, तीसरा है सरीसृप, चौथा है पक्षी। मीन को जो है मछली विभाग भी, मछली भी आप कह सकते हैं, इसी का जो है नाम मछली भी है। मीन जो वर्ग है वो मछली वर्ग से भी जाना जाता है। तो निम्न में से किस वर्ग के प्राणी गर्म रक्त वाले होते हैं? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा पक्षी, यानी ऑप्शन नंबर डी। कई बार आपने सवाल में देखा होगा कि ऑप्शन दिया होता है कि इनमें से किसका जो है वो रक्त गर्म होता है, और ऑप्शन में आपको कबूतर दिया होगा। ठीक है, तो कबूतर अक्सर सवाल में होता है ऑप्शन, और इसलिए ये कबूतर वाला याद रखिएगा। कई बार ऑप्शन बदल करके पूछा जाता है और कई बार डायरेक्ट वर्ग पूछ दिया जाता है। तो वर्ग जो है वो पक्षी ग्रुप के जो भी होंगे उन सभी का रक्त जो है वो गर्म होगा। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर के किस भाग में पित्तरस का उत्पादन होता है? पित्तरस जिसको बाइल जूस कहते हैं। ठीक है, बाइल जूस, इसको ध्यान से देखना तुम लोग। हमारे शरीर में किस भाग से पित्तरस का उत्पादन होता है? और ऑप्शन दिया गया है गुर्दा, यकृत, फेफड़ा और हृदय। राइट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी यकृत। ठीक है, यकृत से होता है बाइल जूस का उत्पादन। बाइल जूस का निर्माण भी कई बार देता है, तो निर्माण या प्रोडक्शन कह लो या उत्पादन कह लो, ये बाइल जूस या पित्त रस एक ही चीज है दोनों। इसका निर्माण कहाँ पर होता है? यकृत में, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हम लार जो है वो ग्रंथि, लार ग्रंथि से डैश एंजाइम स्रावित होता है। लार ग्रंथि से कौन सा एंजाइम स्रावित होता है?
ठीक है, और ऑप्शन है यहाँ पर पेप्सिन, ट्रिप्सिन, एमाइलेज, लाइपेज। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखो इस तरह के क्वेश्चन को तुमको अच्छी तरह से याद रखना होगा। Rrb NTPC हो या ग्रुप डी हो, इस बार तुम लोगों को उसमें से कोई ना कोई जॉब ले लेना है, क्योंकि इस बार अगर तुम नहीं कर पाए तो आगे बहुत मुश्किल हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद जो है वो सीईटी आ जाएगा और फिर वहाँ पर परेशानी होगी, हर लोग वहाँ पर सीईटी देंगे, तुम्हारा कंपटीशन और टफ होगा। बाद में भले ही अलग-अलग विभागों के लिए अलग-अलग एग्जाम होंगे, ठीक है, वो अलग-अलग डिपार्टमेंट लेगा, लेकिन पहले ही चरण में तुमको परेशानी इसलिए हो जाएगी क्योंकि पूरी दुनिया, पूरे देश से जो लोग हैं वो वहाँ पर अपीयर होंगे और उनके लिए एक ही कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा। तो अपनी पूरी ताकत झोंक दो, अगर इस बार नहीं कर पाए तो तुम सोच लो कि तुम्हारे साथ लाइफ में क्या होने वाला है। ठीक है, सरकारी नौकरी अगर सपना है तो फिर उसको पूरा करने के लिए इस बार जो ताकत है तुम्हारे शरीर में वो पूरी झोंक दो, क्योंकि लगभग तुम मंजिल के करीब पहुंच चुके हो। थोड़ी सी मेहनत करनी है, अब वो सिर्फ एग्जाम के लिए करनी है और एग्जाम के दिन करनी है, जिसमें पूरी जी जान से आपको मेहनत करना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एमाइलेज। लार ग्रंथि से एमाइलेज एंजाइम जो है वो स्रावित होता है। अगला प्रश्न देखो, भोजन का पाचन डैश में प्रारंभ होता है। भोजन का पाचन कहाँ प्रारंभ होता है? ऑप्शन दिया गया है मुंह, यकृत, आंत या फिर पेट। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर कंफ्यूज करते हैं तुम्हें, तो कंफ्यूज नहीं होना है, इसको अच्छी तरह से याद रख लो। भोजन का पाचन जो है वो मुंह से शुरू हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, मुंह। ठीक है, मुंह में ही इसका जो है भोजन का पाचन प्रारंभ यानी शुरू हो जाता है, तो इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भोजन का पाचन मुंह से प्रारंभ होता है। अगला क्वेश्चन देखो, ईसीजी से शरीर के किस अंग की जांच की जाती है? ईसीजी से शरीर के किस अंग की जांच की जाती है, या पूछा जाएगा कि ईसीजी का इस्तेमाल शरीर के किस अंग की जांच के लिए किया जाता है। क्वेश्चन में प्रश्नों की जो भाषा है वो बदल सकती है, लेकिन सवाल और जवाब बिल्कुल वही रहेगा। तो यहाँ पर क्या देखेंगे इस क्वेश्चन में, मस्तिष्क, हृदय, गुर्दा या फिर फेफड़ा। तो ईसीजी से शरीर के हृदय, जो शरीर में हृदय होता है, जो हमारा हार्ट है, ठीक है, हार्ट की जांच की जाती है ईसीजी से। हार्ट प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, हार्ट में किसी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं है, वो सब ईसीजी से जांची जाती है। इसके बाद देखो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन शीत रक्त यानी कोल्ड ब्लडेड जानवर है? निम्न में से कौन सा ऑप्शन सही है? मेंढक, मछली, छिपकली या फिर उपर्युक्त सभी। निम्न में से कौन शीत रक्त यानी कोल्ड ब्लडेड जानवर है? तो कोल्ड ब्लडेड जानवर मेढक है, ठीक है, मछली है, है, छिपकली है, है। तो जब तीनों ऑप्शन है तो राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश हड्डियों को जोड़ता है। मानव शरीर की बात की जा रही है कि इसमें से हड्डियों को जोड़ता कौन है? उपास्थि, स्नायु, स्नायु बंधन या शिरा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर पूछा गया सवाल डैश हड्डियों को जोड़ता है, यानी बोन्स को कौन जोड़ता है? तो बोन्स को जोड़ता है स्नायु बंधन, यानी ऑप्शन नंबर सी। इसी को कहते हैं लिगामेंट। ठीक है, लिगामेंट्स इसी को कहा जाता है। तो हड्डियों को जोड़ता है, हड्डियों को आपस में कौन जोड़ता है? लिगामेंट, जिसको लिगामेंट जिसको कहेंगे स्नायु बंधन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मनुष्यों में निषेचन डैश में होता है। मनुष्यों में निषेचन किस अंग में होता है? शरीर के किस अंग में मनुष्यों में निषेचन होता है? तो यहाँ पर आप इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि महिलाओं में अगर पूछ दे कि निषेचन कहाँ पर होता है तो वही चीज़ है यहाँ पर आपको याद रखना है, अंडाशय, फैलोपियन ट्यूब, गर्भाशय या फिर योनि। तो चार ऑप्शंस है, करेक्ट आंसर इसमें क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बायोलॉजी का। राइट आंसर हो जाएगा fallopian tube, option number B, fallopian tube के अंदर मनुष्यों में निषेचन होता है। निषेचन वह प्रक्रिया है जिसमें अंडाणु और शुक्राणु जो है वो आपस में मिलते हैं, यानी उनका संलयन होता है, तो इसी को हम लोग निषेचन कहते हैं। और ये कहाँ पर होता है? फैलोपियन ट्यूब के अंदर होता है। किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? सोलहवां प्रश्न है, इसका आंसर जल्दी से दो। किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? और ऑप्शन यहाँ पर है vitamin C, vitamin K, vitamin A या विटामिन बी सिक्स। तो राइट आंसर बताओ इसका जल्दी से। उम्मीद करते हैं कई लोगों ने इसका आंसर सही बताया होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी, यानी option number A. Vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है और इसी का लिए आपको याद रखना होगा, इसको एस्कॉर्बिक एसिड भी हम लोग कहते हैं। ये इसका रासायनिक नाम है, किसका? विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल यानी एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक है, कहाँ से मिलता है ये हमें? ये हमें नींबू से मिलता है, संतरे से मिलता है, यानी खट्टे फलों से मिलता है। खट्टे फल आप याद रखेंगे, खट्टे फलों से हमें विटामिन सी जो है वो मिलता है, प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ग्रीन हाउस गैस इनमें से कौन नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू, मीथेन यानी C H four, nitrous oxide यानी एन टू ओ और ऑक्सीजन यहाँ पर यानी ओ टू। तो अब आप बताइए कि इनमें से कौन जो है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है।
चार ऑप्शंस हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सीजन जो है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है। बाकी तीनों जो है ये नाइट्रस ऑक्साइड हो, मीथेन हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, ये जो है कौन सी गैस है? ये ग्रीन हाउस गैस है। इसी में ऑक्सीजन के जगह पर कई बार हाइड्रोजन भी होता है ऑप्शन में, तो ये हाइड्रोजन भी होगा तो भी ये हाइड्रोजन जो है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो भी आंसर यही होगा। ठीक है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन को आप याद रखिएगा, ग्रीन हाउस गैस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होती है, किसमें रूपांतरित होती है? यानी प्रकाश ऊर्जा जो है बदल करके क्या बनती है वो पूछा गया है। तो यहाँ पर है प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होती है किसमें? यांत्रिक ऊर्जा में या विकिरण ऊर्जा में या रासायनिक ऊर्जा में या भौतिक ऊर्जा में? राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रासायनिक ऊर्जा में। जो प्रकाश ऊर्जा है प्रकाश संश्लेषण के दौरान ये किसमें बदल जाती है? ये बदल जाती है रासायनिक ऊर्जा में, यानी केमिकल एनर्जी में। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन उन्नीसवां प्रश्न है, टेरिडोफाइटा समूह के पौधे में क्या नहीं पाया जाता है? टेरिडोफाइटा समूह के पौधे में क्या नहीं पाया जाता है? जड़, तना, पत्ता या फिर फूल। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, फूल जो है वो नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, पनीर बनाने में किस किण्वक का प्रयोग किया जाता है? पनीर जब बनाया जाता है, पनीर जिसको कई बार आपके सामने चीज लिख देगा, तो पनीर या चीज बनाने में किस किण्वक का प्रयोग किया जाता है? और ऑप्शन यहाँ पर है पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन या फिर एमाइलेज। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रेनिन का इस्तेमाल होता है पनीर बनाने के लिए। ठीक है, रेनिन एक प्रकार का किण्वक है जिसका इस्तेमाल किया जाता है पनीर बनाने में। ठीक है, तो ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कल जब आपका ntpc का एग्ज़ाम हो जाए तो उसका जो क्वेश्चन है, जो भी क्वेश्चन आपको याद हो जीके जीएस का या Current Affairs का, वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। जो लोग अभी तक Current Affairs की वीडियो नहीं देखे हैं, एक बार वीडियो ज़रूर देख लें। पिछले एक साल का Current Affairs यानी जनवरी से लेकर नवंबर तक का जो Current Affairs है वो ऑलरेडी अवेलेबल है 2020 के लिए, और इसका PDF फाइल भी उसके डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दिया गया है। आज वाली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दिया गया है। जो 2019 का PDF लेना चाहते हैं उसके लिए भी PDF जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप वीडियो या PDF जो भी देखना चाहें, लेना चाहें, आप देख या ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।